हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग ctet evs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे, I hope कि आपने इससे पहले की वीडियो देखी होगी। जिन लोगों ने नहीं देखी आप लोग ज़रूर देखिएगा, काफ़ी हेल्पफुल है आपके लिए। और दोस्तों 15 नंबर के जो कंटेंट के क्वेश्चन आते हैं ना, वो इसी के इर्द गिर्द घूमेंगे। पेडागोजी के जो सारे क्वेश्चन थे मैं सॉल्व करवा चुकी हूँ, आपके वहीं से मिल जाएंगे। कंटेंट वाले क्वेश्चन बचे थे जो मैं सॉल्व लगभग सभी कंप्लीट हो चुका है और इस वीडियो में जो कुछ बचेगा मैं नेक्स्ट में उसे कंप्लीट करा दूँगी। बाकी लगभग जो है क्लास थर्ड फोर्थ फिफ्थ की जित एनसीईआरटी में जो कुछ भी टॉपिक दिया था, जहां से क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हैं, उन सबको मैंने कवर करा दिया है। एक दो वीडियो में सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा। और दोस्तों आप लोग नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि ctet से रिलेटेड हर अपडेट, हर क्लास जो है आपको टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों यहाँ पर मैं ये भी बता दूँ, बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जो वीडियो तो देखते हैं मगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो आप प्लीज़ कर लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप देखिएगा लास्ट तक बने रहिएगा। पहला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं, हाउस बोट कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन ए में दिया गया है केरल, बी है श्रीनगर, सी है गुजरात, डी है गोवा। तो हाउस बोट कहाँ पाई जाती है आप लोग भी अपने कमेंट करिए। और दोस्तों इन क्वेश्चन में से आप कितना कर पाते हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। हाउस बोट दोस्तों ये जो है श्रीनगर में पाई जाती है। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अभी हम लोग एनसीईआरटी का पेज भी देखेंगे। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, लकड़ी के डोंगे कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन ए है केरल, बी है श्रीनगर, सी है गुजरात, डी है गोवा। तो दोस्तों लकड़ी के डोंगे जो है ना ये भी श्रीनगर में पाए जाते हैं। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अब जो है आप लोग यहाँ पे एनसीईआरटी का पेज देख पा रहे होंगे, श्रीनगर के घर एक नज़र। यहाँ पे ये एनसीईआरटी का पेज है। श्रीनगर में बाहर से आए कई टूरिस्ट हाउस बोट में रहते हैं। हाउस बोट 40 फुट तक लंबे होते हैं और बीच से इनकी चौड़ाई 8-9 फुट तक होती है। ये भी आपसे पूछ सकता है। और यहाँ पे बोट की तरह बने लकड़ी के डोंगे पानी पर तैरते रहते हैं। श्रीनगर की डल लेक और झेलम नदी में इन डोंगों में कई परिवार रहते हैं। मकान की तरह इस डोंगे में भी अलग-अलग कमरे होते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे। और यहाँ पे अगला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। भारत की आज़ादी से पहले महात्मा गांधी ने जिस दांडी के समुद्र तट तक अपनी प्रसिद्ध यात्रा की थी वह भारत के नीचे दिए गए किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है आंध्र प्रदेश, बी है कर्नाटक, सी है गुजरात, डी है गोवा। ये क्वेश्चन दिसंबर 2022 में भी पूछा गया है, 21 में भी पूछा गया है। और रिपीट, जैसा कि कई शिफ्टों में आपका एग्जाम हुआ था तो उसमें रिपीट बहुत हुआ है, तो आप इस क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो गुजरात होगा, अहमदाबाद गुजरात। अभी इसका हम लोग डिटेल भी देख लेते हैं एनसीईआरटी के पेज पर। दांडी यात्रा, यहाँ पे पूरा जो है इस टॉपिक से रिलेटेड डिटेल दिया गया है। यह घटना 1930 की है, ये भी पूछ सकता है आपसे 1930, ठीक है, कब की है? 1930 की है।
भारत की आज़ादी से पहले बहुत सालों से अंग्रेजों ने आम लोगों के नमक बनाने पर रोक लगाई हुई थी। ऊपर से नमक पर भारी टैक्स भी लगा दिया। इस कानून से तो लोग अपने घर के इस्तेमाल के लिए भी नमक नहीं बना सकते थे। भला बताओ, नमक जैसी चीज़ के बिना गुजारा कैसे हो? लोगों को मजबूरी में दुकानों से महंगा नमक खरीदना पड़ता था। इस बात से लोग बहुत नाराज़ थे। गांधी जी का कहना था, जो चीज़ हमें कुदरत ने दी है उसे बनाने पर बंदिश कैसी। उन्होंने लोगों के साथ मिलकर अहमदाबाद से डांडी के समुद्र तट तक एक लंबी यात्रा की और इस गलत कानून को तोड़ा। जानते हो नमक कैसे बनाया जाता है? समुद्र के पानी को ज़मीन पर क्यारियों में भर दिया जाता है। तेज़ धूप में पानी सूख जाता है और नमक के ढेर वहीं रह जाते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन किया गया है, इसीलिए मैंने पूरा डिटेल दिखाया ताकि इधर उधर से उसी टॉपिक से कोई क्वेश्चन चेंज करके पूछेगा तो आप लोग उसे कर लेंगे। अगला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। निम्न में से वो कौन सा ज्वर है जो वो कप कपकपी के साथ आता है और ज्वर है जो कपकपी के साथ आता है और उसका उपचार सिंकोना पेड़ की छाल से किया जा सकता है। तो ऑप्शन ए दिया गया है मियादी बुखार, बी है मलेरिया, सी है चिकनगुनिया, डी है डेंगू। निम्न में से वह कौन सा ज्वर है जो वो कपकपी के साथ आता है और उसका उपचार सिंकोना पेड़ की छाल से किया जा सकता है? दोस्तों कौन सा है? ये मलेरिया है। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये भी क्वेश्चन जो है खूब पूछा जाता है। यहाँ पे आप लोग ncert का डिटेल देख पा रहे होंगे। मलेरिया की दवाई, मलेरिया की दवाई बहुत पुराने समय से सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। ये भी पूछता है कि मलेरिया की दवाई किससे बनाई जाती है, तो ये सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। पहले तो लोग छाल को उबाल कर और छान कर ही इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब छाल से दवाई बनाते हैं। यहाँ पे उसकी रिपोर्ट भी दी गई है, आप लोग देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। निम्नलिखित में से चिराव नाच किस राज्य के लोग करते हैं? ये ऑनलाइन एग्जाम में काफ़ी पूछा जाता रहा है, 2021 में भी, 2022 में भी। ऑप्शन ए है झारखंड, बी है मिजोरम, सी है मणिपुर, डी है मेघालय। तो चिराव नाच जो है ये किस राज्य के लोग करते हैं? मिजोरम के लोग करते हैं। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं? दोस्तों निकटवर्ती राज्य जो है जरूर पूछता है, चाहे बंगाल की खाड़ी से, बंगाल की खाड़ी से सटे हुए राज्य कौन कौन से हैं, इस तरह से पूछेगा, या फिर इस तरह से किसी भी राज्य को ले लें कि इस राज्य से सटे हुए कौन कौन से राज्य जो है इस राज्य से सटे हुए हैं, इस तरह के क्वेश्चन पूछ सकता है। यहाँ से आपका एक नंबर कंफर्म है और मैप से रिलेटेड आप मैप जब तक नहीं समझेंगे तब तक ये क्वेश्चन भी आपको नहीं समझ आएगा। और यहाँ से दोस्तों एक नंबर कंफर्म है, चाहे वो जिस तरह भी दे। पहले तो जब ऑफलाइन एग्जाम होता था तो यही क्वेश्चन आपका सेम उठा के दे दिया करता था। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है दोस्तों, ऑफलाइन एग्जाम में भी ऑनलाइन में भी। तो इस पर तो आप लोग ध्यान दीजिएगा ही, क्योंकि ये ऑप्शन के साथ रिपीट हुआ है। और अदर जो मैं बताऊंगी वो मैप के थ्रू बताऊंगी, इस पर मैं एक अलग से वीडियो दूंगी 4 से 5 मिनट का, उसमें जितने क्वेश्चन पूछे गए हैं ऑनलाइन एग्जाम में जिस भी स्टेट को लेकर के वो सारे सॉल्व हो जाएंगे और मैप के थ्रू मैं करवाऊंगी ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ऑप्शन ए में दिया गया आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटक, बी है केरल, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, सी है कर्नाटक, छत्तीसगढ़, केरल, डी है आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक। तो तमिलनाडु के निकटवर्ती जो राज्य हैं दोस्तों वो आंध्र प्रदेश है, केरल है, कर्नाटक है। ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। इस क्वेश्चन को मैं मैप के थ्रू बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में और डिटेल में बताऊंगी ताकि आपके मन में कोई डाउट ना रह जाए। बहुत बड़ा वीडियो नहीं रहेगा, पाँच से सात मिनट के अंदर ही मैं सब सॉल्व करवा दूंगी जितने भी क्वेश्चन होंगे उससे रिलेटेड। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, नीचे दिए गए विकल्पों में कौन सा एक समूह जड़ों का है। ये भी क्वेश्चन आपसे कई बार पूछे गए हैं, कई शिफ्टों में पूछे गए थे। ए है चुकंदर, आलू, अदरक, बी है गाजर, हल्दी, अदरक, सी है शकरकंदी, मूली, हल्दी, डी है गाजर, चुकंदर, मूली। तो यहाँ पे कौन सा एक समूह जड़ों का है ये बताना है। तो आप लोग जानते हैं अदरक जो है ये तने में आता है, यहाँ पे भी अदरक है ये भी तने में आएगा, हल्दी भी तने में आएगा। तो आप इसमें देख पा रहे होंगे गाजर, चुकंदर और मूली ये जो है जड़ों के हैं। ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, हाउस बोट क्षेत्र में देखा जा सकता है। हाउस बोट जो है किस क्षेत्र में देखा जा सकता है? ऑप्शन ए है रेगिस्तान में, बी है बहुत पानी में, सी है बहुत बर्फ में, डी है none of the none of this. आप भी अपने आंसर करिए और दोस्तों प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि हर अभ्यर्थी तक पहुँच सके। अगर मैं आपके लिए इतना कर रही हूँ तो दोस्तों आपको इतना तो बनता है कि आप जितना हो सके वीडियो को शेयर करिएगा और नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह चैनल पर बने रहिएगा, आपको हर कंटेंट जो है मिलता रहेगा ctet से रिलेटेड। और दोस्तों इधर उधर के नहीं, इंपॉर्टेंट जो डायरेक्ट क्वेश्चन में आपको एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे, जहाँ से ctet बार बार क्वेश्चन उठाता है, जिस टॉपिक से जो इंपॉर्टेंट है वहीं से क्वेश्चन मिलेंगे। तो एक्स्ट्रा चीज़ें जो है हम लोग नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ वही टारगेट करेंगे जहाँ से हम ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकें। तो हाउस बोट जो है किस क्षेत्र में देखा जा सकता है, ये बहुत पानी में। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख पा रहे होंगे आप लोग, बंदर, शेर तथा चूहे के घर क्रमशः हैं। इस तरह के क्वेश्चन जो है ऑफलाइन में नहीं पूछे जाते थे, मगर ऑनलाइन में आपको देखने को मिल रहे होंगे। तो ये जो है दोस्तों जैसा क्रम है उसी तरह आपको क्रम वाइज करना है। ऑप्शन ए में देख पा रहे होंगे घोंसला, पेड़ एवं गुफा। आंसर अगर आप देखना चाहें तो यहाँ भी देख सकते हैं, लेकिन जैसे इसमें दिया रहेगा ना क्वेश्चन में, उसी के थ्रू जो है आपको ऑप्शन भी टिक करना होगा। बी है गुफा, बिल एवं पेड़, सी है पेड़, गुफा एवं बिल, डी है बिल, पेड़ एवं गुफा। तो बंदर कहाँ रहता है? पहले हम लोग ऐसा नहीं है कि तीनों में हम लोग कहीं भी लगा दें कि घोंसला, पेड़, गुफा इस तरह से। तो बंदर जो कहाँ पे रहता है? पेड़ पे रहता है। तो पहले हम लोग बंदर को देखेंगे। शेर कहाँ रहता है? ये गुफा में रहता है। तो हम लोग पहले उसका सेकंड वाला देखेंगे कि गुफा होगा। चूहा कहाँ पे रहता है? तो बिल में रहता है। तो ऑप्शन सी में आप देख पा रहे होंगे पेड़, गुफा एवं बिल। इस तरह से जो है सीरियल वाइज आपको आंसर करना है। ऐसा नहीं है कि हाँ ऐसे देख के आप कहीं भी मार दिए निकल लिए कि हाँ ये तीनों तो ऐसे ही बंदर पेड़ पे रहता है, शेर जो है गुफा में हो जाएगा, चूहा, तो ये सीरियल वाइज नहीं रहेगा। तो आप यहाँ भी कहीं पे भी देख सकते हैं, ये बी वाला भी ऑप्शन देख सकते हैं, पेड़, बिल और गुफा का। आ, ये तो मान लीजिए नहीं होगा, घोंसला इसमें दिया है। गुफा, बिल एवं पेड़ ये देख सकते हैं, इसमें भी आप जो है कहीं भी मार के निकल सकते हैं। बिल, पेड़ एवं गुफा यहाँ पे भी दिया है। तो आपको सीरियल वाइज देखना है, ठीक है। इसको ऐसे क्वेश्चन पे आपको ध्यान देना है। आप इजी क्वेश्चन समझ के ना उसको जल्दी में करके आगे निकल जाएंगे, वही क्वेश्चन आपसे गलती गलत हो जाएंगे, गलत करके आप चले आएंगे। तो जो ईजी वाले क्वेश्चन है उस पर थोड़ा आप आराम से देखिएगा, क्योंकि वही आपसे वही जो है आपसे गलती हो जाती है। इसमें सी ऑप्शन करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, जब कोई व्यक्ति ट्रेन द्वारा अहमदाबाद से केरल की यात्रा करता है, जब वह अनेक सुरंगों को पार करता है, ये सुरंगें पर्वतों में हैं। ऑप्शन ए है विंध्याचल, बी है अरावली, सी है पश्चिमी घाट, डी है पूर्वी घाट। जब कोई व्यक्ति ट्रेन द्वारा अहमदाबाद से केरल की यात्रा करता है, जब वह अनेक सुरंगों को पार करता है, ये सुरंगें पर्वतों में हैं, तो ये पश्चिमी घाट, ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ये क्वेश्चन पूछा गया। तो ये थे आज के 10 क्वेश्चन। आई होप कि आप सभी को अच्छे लगे होंगे, और दोस्तों अच्छे लगे होंगे तो लाइक करिएगा, नए हो चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और जो भी आपके डाउट हों, जो भी क्वेश्चन आपको लग रहे हों कि हाँ हाँ मैम जो है इस टॉपिक को करवा दीजिए या फिर ऐसे क्वेश्चन करवा दीजिए, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। मैं उस पर जो है डिटेल में आप सभी को वीडियो दे दूँगी। और जो जो इम्पोर्टेंट है, चाहे जिस भी टॉपिक के हों, चाहे जिस भी सब्जेक्ट के हों, evs के हों, सीडीपी के हों, हिंदी के हों, आपके लैंग्वेज को उठा लें, किसी भी सब्जेक्ट के हों, मैथ के हों, तो मैं उस पर जहाँ से बार बार क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं उसे जो है मैं ज़रूर दूंगी आप सभी को, ताकि आपके वहाँ से क्वेश्चन गलत ना जाए। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, नए क्वेश्चन के साथ, नए क्लास के साथ। तब तक bye bye, take care, thank you. खुश रहिए, पढ़ते रहिए।